एक बड़बोला जीव जो बोलते बोलते इतनी पॉपुलैरिटी कमा गया ऑनलाइन कि उसको लगने लगा कि वो भारत के नक्शे को बदल देगा। और ये दीवा स्वप्न वो खुद ही नहीं देख रहा, बल्कि अपने आसपास उससे जुड़े बच्चों को भी दिखा रहा है। ये वही है जो एक ऐसे आतंकवादी को अपना गुरु मानते हैं जिसने सिर्फ भारत को चुनौती ही नहीं दी बल्कि पूरे सिख समाज को नीचा दिखाने की कोशिश भी कर रहे हैं। SFJ का लीडर gurupatwant singh pannun. भारत ने इसकी गतिविधियों को देखते हुए उसको जुलाई 2022 में आधिकारिक रूप से आतंकवादी घोषित कर दिया है। अभी तक कई सारे समाचार के माध्यम से आपको ये ज्ञात तो हो ही गया होगा कि pannun भारत को तोड़कर khalistan को अलग करना चाहता है, लेकिन उसका ये ध्येय सिर्फ khalistan नहीं है। एक नई इंटेलिजेंस रिपोर्ट से ये पता चला है कि pannun पूरे भारत को धार्मिक आधार पर तोड़ना चाहता है और सिर्फ khalistan नहीं बल्कि अन्य छोटे-छोटे देश भी बनाना चाहता है, जिसमें एक देश का नाम Democratic Republic of Urdustan है। खबर ये भी है कि इस विजन के चलते pannun kashmir में भी उग्रवाद को बढ़ाने में active role अदा कर रहा है। देखने वाली बात यह है कि यह विजन काफ़ी व्यापक और भारत विरोधी है, जिसके चलते नए डोजिए के आधार पर दिल्ली, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड में कुल मिला के gurupatwant singh pannun के खिलाफ 16 मामले दर्ज करवाए गए हैं। जिस तरह से एक एक करके नई इंटेलिजेंस आ रही है, उसके चलते यह khalistan वाला मामला और भी संगीन होता नजर आ रहा है। लेकिन इसमें एक हास्यास्पद बात यह है कि उसको जो उर्दूस्तान बनाने का विजन है और जो नाम सोचा है वो काफ़ी ऑक्सीमोरॉन है, यानी कि अपने आप में ही काफ़ी विरोधाभासी है। खैर, ajit doval जी की लीडरशिप में nia ने सिर्फ pannun ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में रह रहे खालिस्तानियों के खिलाफ कार्यवाही शुरू कर दी है, जिसके चलते pannun की भी भारत में जितनी प्रॉपर्टीज़ हैं उनको एक एक करके जब्त किया जा रहा है और साथ में hardeep singh nijjar की तरह gurupatwant singh pannun के खिलाफ भी इंटरपोल में रेड कॉर्नर नोटिस इशू करने पर काम चल रहा है, जिसके बाद pannun, nijjar और अन्य कई खालिस्तानियों की तरह एक अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित हो जाएगा। इसके साथ में ये भी खबर एक चल रही है कि pannun को या तो अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसी CIA का सपोर्ट है या फिर वो खुद एक अंडरकवर CIA ऑपरेटिव है। इसके ऊपर विश्वास करने की एक वजह है जो हमें द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में देखने को मिली थी। उस घटना में कुछ बाहरी तत्वों के प्रभाव से एक देश का कई छोटे-छोटे देशों में विभाजन हो गया था। United States of Soviet Russia यानी कि यूएसएसआर। यूक्रेन जिसके साथ रशिया का युद्ध चल रहा है वो भी रशिया का भाग था।
लौट कर आते हैं pannu के ऊपर, तो usa के ऊपर बार बार इस तरह की गतिविधियों में लिप्त रहने के आरोप लगे हैं और कई हद तक सच भी साबित हुए हैं। तो pannu को सीआईए का सपोर्ट मिलने की बात हमें काफ़ी हद तक सच भी लग रही है। आप क्या सोचते हैं bharat जो इन खालिस्तानियों के खिलाफ कार्यवाही कर रहा है उस पर, और आपको क्या लगता है कि pannu को सीआईए का क्या सपोर्ट हासिल है, और ऐसे कौन से स्टेप्स हैं जो bharat सरकार को लेने चाहिए ऐसे bharat विरोधी तत्वों के खिलाफ? ये हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और India strikes चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे हमारे साहस को बल मिलता है। जय हिंद।